हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का Digital Tyari यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है चेतन पारिक। RS Aggarwal की हिंदी वाली बुक हम सॉल्व कर रहे हैं, जिसमें हमारा चैप्टर चल रहा है number system. दसवां पार्ट हम शुरू करेंगे। सारे पार्ट जरूर देख लेना, क्योंकि शुरुआत के कुछ पार्ट्स में कैलकुलेशन वाले सवाल थे तो कोशिश की हमने कैलकुलेशन को सीखने की। उसके बाद कुछ पार्ट ऐसे आए जहां पर यूनिट डिजिट के सवाल आ रहे थे। उसके बाद कुछ ऐसे सवाल आए जहां पर सवाल देखकर क्या करना होता है, डिविजिबिलिटी वाले सवाल क्या होते हैं, ये सारी चीजें हमने सीखी थी। अब हम ऐसे पार्ट शुरू करेंगे जहां पर रिमाइंडर थ्योरम के सवाल भी आएंगे, तो आप सारे पार्ट्स जरूर देखते रहें और साथ साथ में चीजों को समझते रहें, नोट करते रहें। शुरू करेंगे हमारे इस पार्ट को, और इस पार्ट में पहला सवाल क्या है, देखो ये रहा आपके सामने। ये सवाल कह रहा है कि एक संख्या है, उसको जब आप लगातार नौ से भाग दे रहे हो, फिर जो भागफल मिला उसको ग्यारह से भाग दे रहे हो, फिर जो भागफल मिला उसका आप तेरह से भाग दे रहे हो, तो आपको जो शेषफल है क्रमशः वो मिल रहा है आठ, नौ और आठ। ठीक है, आगे ये कह रहा है कि यदि विभाजकों के क्रम को उलट दिया जाए तो शेष क्या बचेगा, ये आपको ज्ञात करना है। जिस संख्या से आप भाग दे रहे हो, अगर आप इसको उल्टा कर देते हो तो शेषफल क्या मिलेगा, ये ज्ञात करना है। सबसे पहले वह संख्या है कौन सी जिसमें हम भाग लगा रहे हैं वो तो पता चले। उसके बाद हम क्रम उल्टा करके ये भी देख लेंगे कि नए शेषफल क्या मिल रहे हैं, इसको भी हम साथ ही साथ देख लेंगे। ठीक है, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, ऐसे सवालों में आप क्या कर लिया करो कि लास्ट में भागफल मान लो एक मिला, उल्टा लिख लो। ठीक है, कैसे, देखो इस तरीके से आप एक टेबल बनाओ, भाग किस किस से दे रहे हो, पहले नौ से दिया, फिर ग्यारह से दिया, फिर तेरह से दिया, और यहाँ पर आप हमेशा एक लिख लो, और जो जो शेषफल बच रहा है ना वो भी यहाँ पे लिख लो। जैसे आपने जब नौ से दिया था तो आठ मिला, एक लाइन नीचे, फिर ग्यारह से दिया तो नौ बचा, और फिर तेरह से दिया तो आठ बचा, कुछ इस प्रकार से। मतलब एक तरफ आपने जिससे भाग दिया और एक तरफ आपने जो जो शेषफल आपको मिले एक लाइन नीचे करके लिखना, और लास्ट में हमेशा यहाँ पर लिख लो आप वन। ठीक है, अब ये है हमारा लास्ट भागफल। तो इसको जब मैं भागफल के साथ गुणा करके शेषफल जोड़ूंगा तो अपने आप मुझे भाज्य मिल जाएगा। तो तेरह इंटू एक तेरह, तेरह और आठ कितने हो गए इक्कीस। फिर जब मैं ग्यारह को इक्कीस से गुणा करके उसमें नौ जोड़ दूंगा, यानी भाजक को भाज्य से जोड़कर उसमें शेषफल जोड़ दूंगा, तो नया ये जो भाज्य है वो मिल जाएगा मुझे। तो ग्यारह इंटू इक्कीस अगर मैं करता हूँ, ग्यारह एकम ग्यारह, कैरी चला गया वन, ग्यारह इंटू दो बाईस और एक कितने हो गए तेईस हो गए। सही है, इसमें नौ अगर जोड़ता हूँ तो ये कितना हो गया टू फोर्टी। फर्दर मैं टू फोर्टी को नाइन से मल्टीप्लाई करके आठ जोड़ दूंगा, तो टू फोर्टी इंटू नाइन अगर करूँ जीरो, नौ इंटू चार छत्तीस, कैरी चला गया तीन, नौ इंटू दो अठारह और तीन कितने हो गए इक्कीस, इक्कीस सौ साठ। इक्कीस सौ साठ में अगर आठ जोड़ें तो कितना आ गया इक्कीस सौ अड़सठ आ गया। ठीक है, इक्कीस सौ अड़सठ हमारी वह संख्या है जिसके अंदर अब हम भाग लगा रहे हैं। अब हम क्या कर रहे हैं, क्रम को उल्टा करेंगे, भाग हम इक्कीस सौ अड़सठ के अंदर ही लगाएंगे। सवाल यही तो कह रहा है उसी संख्या में। इस बार आप क्रम उल्टा कर रहे हो, पहले तेरह से भाग दे रहे हो, जो मिलेगा उसमें आप ग्यारह से भाग दे रहे हो, जो मिलेगा उसमें हम नौ से भाग देंगे, और फिर देखेंगे कि शेष फल क्रमशः आपको क्या क्या मिल रहा है। तो भाग लगाते हैं। जब आपने इसमें तेरह का भाग लगाया तो एक बार में गया, आठ बचा, आठ आगे चला गया। ठीक है, तेरह इंटू छह करने पर अठहत्तर मिल रहा है, पीछे आठ बचा, यहाँ पर आठ चला गया, फिर से छह बार में अठहत्तर बच रहा है, मतलब अठहत्तर तक जा रहा है, पीछे दस शेषफल बच रहा है, दस शेषफल बच रहा है, उसको आप यहाँ पे लिख लो।
ठीक है। उसके बाद ग्यारह का भाग इसमें लगाओ, एक बार में जा रहा है, पांच आगे चला गया तो पांच बार में जा रहा है, शेषफल कितना बचा, एक बचा। फिर इसके अंदर भाग लगाओ, एक बार में जा रहा है, छह आगे भेज दो, यानी एक तरीके से शेषफल कितना बचा, छह बचा। तो हमारे जो नए शेषफल है वो कितना आ रहे हैं, दस, एक और छह, दस, एक और छह, यानी ऑप्शन नंबर सी क्या होगा हमारा करेक्ट आंसर। क्लियर। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। अगला सवाल देखो, अब यहाँ से ये जो सवाल शुरू हो रहे हैं ना, ये रिमाइंडर थ्योरम के सवाल है। अब पर्टिकुलरली इस किताब की अगर मैं बात करूँ तो थोड़े से कम सवाल है, लेकिन यहाँ से आपका बेसिक जरूर क्लियर हो जाएगा। उसके बाद एक एडवांस लेवल की किताब की तरफ आप जा सकते हो, जहां पर आपको और भी खूब सारे सवाल मिलेंगे क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के लिए। यहाँ से थोड़ा सा जितने सवाल है, जैसे सवाल है उसके हिसाब से क्या क्या बेसिक है वो मैं आपको जरूर बता देता हूँ। आप यहाँ पर क्या कर रहे हो, सत्रह की पावर दो सौ में अठारह का भाग लगा रहे हो और आपको देखना है शेषफल क्या मिल रहा है। ठीक है, शेषफल क्या मिल रहा है। एक चीज यहाँ पर समझना, जब मैं आपको बोलूँ कि पांच में छह का भाग लगाओ और मैं आपको पूछ लूँ कि इसमें शेषफल क्या है, तो आप क्या बताओगे? आप कहोगे सर शेषफल तो जीरो आ रहा है। नहीं, शेषफल जीरो नहीं है। अगर पांच के अंदर छह का भाग नहीं जा रहा है, इसका मतलब ये पांच खुद अपने आप में क्या है, शेषफल है। पांच अपने आप में खुद क्या है, शेषफल। आई बात समझ में? जैसे आगे और समझते हैं, अगर मैं आपके सामने लिख दूं पंद्रह, ठीक है, और इसमें अगर मैं भाग लगा रहा हूं मान लो चार का, और मैं आपको पूछ लूं कि इसका शेषफल क्या है। अब यहाँ से शेषफल प्रमेय का जो कॉन्सेप्ट है वो बता रहा हूँ। तो आप पंद्रह में चार का भाग लगाओगे, आप कहोगे सर बारह तक जा रहा है, पीछे शेषफल के रूप में तीन बच रहा है, पीछे शेषफल के रूप में तीन बच रहा है ना, बिल्कुल सही है। लेकिन इसका एक शेषफल आप माइनस एक भी बोल सकते हो। आप आपके लिए ये चीज नहीं हो सकती अगर आपने शेषफल प्रमेय नहीं पढ़ा कि ये माइनस में शेषफल कब से होने लग गया। तो बिल्कुल माइनस में शेषफल होते हैं, हम नॉर्मली लिखते नहीं है, हम सब जगह प्लस का ही शेषफल लिखते हैं। क्यों ऐसा? क्योंकि देखो आपने इसमें बारह तक भाग लगाया, पीछे तीन शेषफल बच गया, इसलिए आपने तीन लिख दिया। लेकिन आप यहाँ पर सोलह तक भी तो भाग लगा सकते हो, है ना, क्योंकि पंद्रह से ज्यादा नजदीक सोलह रहेगा, बारह के बजाय सोलह ज्यादा नजदीक रहेगा। तो अगर आप सोलह तक भाग लगाते हो तो आपको पता चला कि एक आपने यूं ही एक्स्ट्रा ले लिया, तो एक आप हटाओ वहां से, इसलिए शेषफल आपका माइनस में भी आता है। एक और एग्जाम्पल की हेल्प से समझने की कोशिश करते हैं। जैसे अगर मैं आपको बोल दूं कि मैं उन्नीस में भाग लगा रहा हूं मान लो पांच का, उन्नीस में भाग लगा रहा हूं पांच का, और मैं आपको पूछ लूं शेषफल क्या है, तो इसके दो शेषफल होंगे। एक तो जो आप नॉर्मली करते हो पंद्रह तक भाग जाएगा, शेषफल आया चार, और नहीं तो उन्नीस के ज्यादा नजदीक बीस पड़ रहा है, बीस तक भी तो पूरा पूरा भाग जा रहा है, लेकिन बीस इससे बड़ा है, तो बड़ा है इसी वजह से हमारा जो शेषफल है वो कैसा आ गया, नेगेटिव आ गया। तो आप किसी संख्या में किसी संख्या का भाग लगाते हो तो हमेशा दो शेषफल आते हैं, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव। नेगेटिव वाले को हम कंसिडर नहीं करते हैं क्योंकि सारा काम हमारा पॉजिटिव से चलता है, स्टैंडर्ड क्या है, पॉजिटिव का ही है। लेकिन दोनों होते क्या है ये आपको पता होना जरूरी है। दोनों का जो सम होता है वो आप हमेशा देखोगे जिस संख्या से आप भाग लगा रहे हो ना होता ही होगा। अगर आप इस साइन को भूल जाओ, चार और एक जोड़ दो, देखो पांच मिल रहा है, ये चीज आपको पता रखनी है। अब आते हैं हमारे इस सवाल के ऊपर, ठीक है। ये शेषफल प्रमेय था छोटा सा, ये मैंने आपको बेसिक बताने की कोशिश की। फिलहाल इस सवाल में क्या जरूरत है हमें, आप सत्रह की पावर दो सौ में अठारह का भाग लगा रहे हो, फिलहाल आप केवल सत्रह में अठारह का भाग लगाओ, केवल सत्रह में अठारह का भाग लगाओ। अब जब आप सत्रह में अठारह का भाग लगाओगे तो भाग तो जा ही नहीं रहा है, भाग नहीं जा रहा तो आप कहोगे सर शेषफल हमारा सत्रह बच रहा है और पावर में दो सौ है तो पावर में यहाँ पे भी दो सौ लगाएंगे और इसको कैसे सॉल्व करेंगे फिर सत्रह की पावर दो सौ कब सॉल्व करेंगे। ऐसे में फिर हमारा शेषफल प्रमेय काम आता है। मैंने क्या बोला था कि जब आप किसी संख्या में किसी संख्या का भाग लगाते हो तो हमेशा दो शेषफल बचता है। तो आपने जब सत्रह में अठारह का भाग लगाया तो एक शेषफल सत्रह आया वो तो ठीक है, दूसरा शेषफल माइनस का वन आएगा। क्यों? क्योंकि सत्रह के ज्यादा नजदीक अठारह पड़ रहा है, तो अठारह बड़ा है इसीलिए शेषफल क्या आएगा, माइनस का आएगा। ठीक है, तो यहाँ पर सत्रह में जब अठारह का भाग दिया तो सत्रह की पावर दो सौ लिख रहे हो वो ठीक है, लेकिन ये बड़ा है, शेषफल हमें फाइंड करना है तो हमें छोटी चीज से लेते हुए सॉल्व करना है। तो मैं ये भी देख सकता हूँ कि शेषफल मेरा माइनस का वन है। ठीक है, माइनस वन की पावर दो सौ क्या है, माइनस वन की पावर दो सौ, और माइनस वन की पावर दो सौ एक तरीके से क्या होता है, वन ही तो होता है। वन की पावर को सॉल्व करना आसान होता है, तो हमारा शेषफल भी क्या रहेगा फिर वन रहेगा, वन रहेगा, यानी ऑप्शन नंबर सी ए क्या हो गया हमारा करेक्ट आंसर। अगर इसी सवाल में यहाँ पर मान लो पावर दो सौ की जगह दो सौ एक हो जाती, ठीक है, दो सौ की जगह क्या हो जाती, दो सौ एक हो जाती, तो यहाँ पर माइनस वन की पावर दो सौ एक क्या मिलता फिर माइनस का वन मिलता, यानी इस केस में हमारा शेषफल कितना आया, माइनस का वन आया। मतलब जब आपने इस संख्या में अठारह का भाग लगाया तो शेषफल क्या आया, माइनस का वन आया। लेकिन क्या शेषफल माइनस में लिखते हो क्या आपको भी? नहीं, आपको शेषफल को फिर चेंज करना पड़ेगा प्लस में। कैसे चेंज करेंगे, तो आप अठारह में से इसको घटा लो, अपने आप सत्रह मिल जाएगा, वो सत्रह फिर इस केस में हमारा आंसर हो जाएगा, क्योंकि दोनों शेषफल का योग हमेशा अठारह होता है, मतलब जिस संख्या से आप भाग दे रहे हो उसके बराबर होता है। तो जिस संख्या से भाग दे रहे हो वो हमारे पास पड़ी है, एक शेषफल आपके पास एक आया हुआ है तो दूसरा शेषफल अपने आप अठारह में से एक को घटाओगे तो सत्रह मिल जाएगा, है ना। तो जब दो सौ एक होती तो सत्रह होता, फिलहाल दो सौ है इसलिए हमारा आंसर ए है। तो पूरी कोशिश की है शेषफल प्रमेय को आपको अच्छी तरीके से समझाने की, बेसिक सवाल के साथ हमने शुरुआत की है, देखेंगे और कैसे कैसे सवाल आ रहे हैं। लेकिन यहाँ के सारे सवाल करने के बाद एक बार इंग्लिश वाली RS Agrawal भी देख लेना, साथ ही साथ एक एडवांस लेवल के बुक की तरफ भी चले जाना अगर आप कोई हायर लेवल के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। बेसिक जरूर यहाँ से आपका बिल्ड हो गया है। आगे बढ़ते हैं, देखो ये बिल्कुल सेम टाइप का सवाल है फिर से। आप इस बार क्या कर रहे हो, पच्चीस की पावर पच्चीस में छब्बीस का भाग लगा रहे हो। तो जब आप पच्चीस में छब्बीस का भाग लगा तो भाग तो जाता ही नहीं है, तो आप कहोगे सर शेषफल पच्चीस आ रहा है, शेषफल कितना आ रहा है पच्चीस, लेकिन पच्चीस की पावर पच्चीस को सॉल्व करना तो मुश्किल है। तो हम दूसरा शेषफल क्या लेंगे फिर माइनस वन लेंगे, क्योंकि छब्बीस तक तो जा रहा है, शेषफल क्या बच गया माइनस वन, माइनस वन की पावर पच्चीस माइनस वन ही मिलेगा। शेषफल को हम कभी माइनस में लिखते नहीं है, इसलिए छब्बीस में से एक को घटा लो, क्या मिलेगा पच्चीस। ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। क्लियर? तो I hope अच्छे तरीके से सवाल समझ में आ रहे हैं आपको। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। ये सवाल है एक सौ चार नंबर, इसको देखें एक बार ट्राई करें। ये हमें कह रहा है कि किसी संख्या n को चार से भाग देने पर शेषफल तीन मिल रहा है, तो संख्या टू एन को चार से भाग देने पर शेषफल क्या मिलेगा, ये आपको ज्ञात करना है। देखो ऐसा सवाल हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया अच्छी तरीके से। मैंने कहा था कि आप जब भाज्य को छेड़ते हो तो शेषफल भी उतना ही छेड़ता है। आप पहले n में चार का भाग लगा रहे थे, अब आप टू एन में चार का भाग लगा रहे हो। तो पहले अगर आपको शेषफल तीन मिल रहा था तो अब आप शेषफल भी डबल हो जाएगा, कितना हो जाएगा छह हो जाएगा।
कितना हो जाएगा छः। लेकिन छह में चार का भाग और भी तो जा सकता है, तो छह में चार का भाग और लगाओगे तो शेषफल कितना मिल गया, दो मिल गया। तो हमारा करेक्ट आंसर कितना हो गया, ऑप्शन नंबर बी। ऐसे सवाल को और डिटेल में समझना है तो लास्ट वीडियो जरूर देखना, वहां पर हमने खूब सारे दो तीन सवाल ऐसे किए हैं, बिल्कुल बेसिक से वहां पर मैंने समझाया, इसलिए यहाँ पर मैंने थोड़ा सा फास्ट किया, ठीक है। आगे बढ़ते अगला सवाल देखो, ये भी अच्छा सवाल है। ये क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या किसी प्राकृत संख्या का वर्ग नहीं हो सकती है? कौन सी एक ऐसी संख्या है जो किसी भी प्राकृत संख्या का वर्ग नहीं हो सकती है? इसका डायरेक्ट आंसर आपको करना है। डायरेक्ट आंसर आप तभी कर पाओगे जब इसकी ट्रिक क्या है वो आपको पता। ट्रिक क्या है, एक तरीके से वो तरीका है, वो तरीका क्या है वो समझना है। यहाँ पे देखो, किसी भी कोई भी संख्या अगर पूर्ण वर्ग है तो उसके जो लास्ट अंक है वो निश्चित है कि इससे बाहर कुछ हो नहीं सकते। वो अंक है कौन कौन से तो वो हम देखते हैं। देखो कोई भी संख्या हो लास्ट में या तो जीरो होगा या एक होगा या दो होगा या तीन या चार या पांच या छह या सात या आठ या नौ, यही होगा। इससे ज्यादा तो लास्ट अंक कोई हो नहीं सकता, ठीक है। ये हालांकि ऐसे सवाल हमने जब मैंने आपको अलग से जब थ्योरी में कराया ना स्क्वायर एंड क्यूब, वहां पर ऐसे सवाल करा रखे हैं। अगर आपने मेरे से पढ़ रखा है ना तो ये सवाल आपने अब तक कर लिया होगा, अगर नहीं तो देखो लास्ट डिजिट अगर ये होंगे, अगर इसका स्क्वायर करता हूं तो जीरो मिलेगा, इसका स्क्वायर करता हूं तो वन, इसका स्क्वायर फोर, इसका स्क्वायर नौ, इसका स्क्वायर सोलह, यूनिट डिजिट कितना है छः, स्क्वायर पच्चीस, यूनिट डिजिट कितना पाँच, स्क्वायर छत्तीस, यूनिट डिजिट कितना छः, square forty nine, unit digit कितना नौ, स्क्वायर कर लो चार मिलेगा यूनिट डिजिट, स्क्वायर कर लो एक मिलेगा। आप देख सकते हो कि कोई भी संख्या हो उसके लास्ट डिजिट इनसे बाहर नहीं हो सकते, और अगर लास्ट डिजिट इनसे बाहर नहीं हो सकते तो उनके स्क्वायर करने के बाद जो संख्याएं मिल रही है वो उनके यूनिट डिजिट इनसे बाहर नहीं हो सकते। क्या क्या है इसके अंदर, देखो जीरो आ रहा है, इसके अंदर एक आ रहा है, बिल्कुल आ रहा है। क्या इसके अंदर तीन आ रहा है क्या, दो आ रहा है क्या, दो भी नहीं आ रहा, तीन भी नहीं आ रहा है ना। बाकी चार आ रहा है क्या, बिल्कुल। पांच आ रहा है क्या, देखो पांच आ रहा है। छह आ रहा है क्या, देखो यहाँ पे छह आ रहा है बिल्कुल। सात आ रहा है क्या, यहाँ पे देख लो कहीं पे भी सात नहीं आ रहा है, यहाँ पे लिख लो सात। आठ आ रहा है क्या कहीं पे, आठ भी नहीं आ रहा है, आठ को अलग कर लो। नौ आ रहा है क्या, बिल्कुल आ रहा है नौ। मतलब क्या हुआ कि जब भी आप किसी संख्या का स्क्वायर रूट करते हो, ठीक है, या फिर किसी संख्या का जब आप वर्ग करते हो, सॉरी, जब आप किसी संख्या का वर्ग करते हो तो वर्ग करने के बाद में जो संख्या मिल रही है आप उसके इकाई अंक कभी भी ये नहीं हो सकते। हमने ये प्रूफ इसका देख लिया है। तो जिसका भी इकाई का अंक दो मिल गया उसका आप स्क्वायर रूट निकाल नहीं सकते, सिंपल भाषा में कहें, ठीक है। जिसका भी यूनिट डिजिट अगर आपको ये मिल गया तो आप इसका स्क्वायर रूट नहीं निकाल सकते, निकाल सकते हो तो वो पॉइंटों में निकलेगा, फिर वो प्राकृत संख्या नहीं हो पाएगी, ठीक है। तो दो केवल इसी में है, देखो इकाई का अंक, बाकी सब में नहीं है। तो ऑप्शन नंबर डी क्या होगा हमारा करेक्ट आंसर, इसका आप जो है स्क्वायर रूट नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये होगा हमारा करेक्ट आंसर। बाकी सब में आप देख सकते हो पाँच छः एक। तो I hope अच्छे तरीके से बेसिक आपको समझ में आ गया है। दो तीन सात आठ इसको आप एज अ नोट नोट कर सकते हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से किसी प्राकृत संख्या का वर्ग नहीं हो सकती। बिल्कुल वही सवाल है, क्या नहीं हो सकता, दो तीन सात और आठ, ये नहीं हो सकता। इसके पीछे देखो सात आ रहा है, तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो गया हमारा करेक्ट आंसर, इसका आप स्क्वायर रूट नहीं निकाल सकते।
क्लियर? तो I hope अच्छी तरीके से गाइस आपको सारे सवाल समझ में आ गए। हमने पूरी कोशिश की है बेसिक से अच्छे लेवल के सवाल करने की। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर। Thank you.
Please like, share, subscribe, Digital Tyari.